CNEWS BHARAT में आपका एक बार फिर से स्वागत है। खबर गिरिडीह से है, जहां शहरी क्षेत्र अंतर्गत पुराने उसरी पुल के नवनिर्माण कार्य में शुरू से ही अड़चनें लगाई जा रही हैं। बता दें कि जब से पुल निर्माण की घोषणा हुई है और पिछले कई वर्षों से टेंडर पास कर रद्द करने की प्रक्रिया को गिरिडीह के लोगों ने देखा है, जिसके बीच राज्य में कभी भाजपा की सरकार आई तो वर्तमान में झामुमो की सरकार राज्य में चल रही है, लेकिन उसके बाद भी उसरी पुल को क्षतिग्रस्त हुए लगभग पच्चीस वर्ष बीत चुके हैं, लेकिन स्थिति बदलने का नाम नहीं ले रही है। दूसरी ओर पी डब्ल्यू डी विभाग के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर से संपर्क नहीं हो रहा है।
जी बताइए, क्या है यहाँ पे मामला? हम्म।
जो रोड बना रहा है, एक तो रोड का कोई गुणवत्ता नहीं है, जैसे तैसे वो आ, वो आ, बहुत घटिया पत्थर डाल रहा है उसमें।
हम्म। हम्म।
और दूसरा जो बड़ा समस्या है, ये दोनों तरफ नाली बंद कर दिया है, जबकि नाली नहीं बंद कर सकता है।
अच्छा।
नाली के बीच में रोड है, दोनों तरफ नाली है और नाली के बीच में रोड है, तो रोड को नहीं बना के दोनों तरफ नाली भर दिया है, जो बिल्कुल ही गलत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
नाली नहीं भर सकता है, नाली नहीं भरना है, लेकिन नाली भर के बना रहा है और इसी का विरोध है।
हम्म। तो आपके जानकारी के अनुसार रोड की चौड़ाई कितनी होनी चाहिए?
रोड की जो चौड़ाई है, रोड पहले से बना हुआ है, जो रोड की चौड़ाई है, जितना रोड चौड़ा है उतना ही बनेगा, लेकिन उससे ज़्यादा ये लोग रोड बना है, रोड बनाने में कोई आपत्ति नहीं, रोड बनाने में हम लोग सहयोग कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लंबे समय का एक मांग था ये पुल और रोड का, तो बन रहा है, हम लोग सबके सहयोग से ही बना है पुल।
हम्म। हम्म।
लेकिन नाली भर के जो यहाँ नरक बना देगा, वहाँ मंदिर है, मंदिर के अस्तित्व को ही संकट में डाल दिया है, जबकि मंदिर से हट के रोड है, लेकिन ये लोग यहाँ बदमाशी कर रहा है और मंदिर मंदिर को ये लोग चाहता है कि मंदिर ध्वस्त हो जाए, सारा पानी रोड का मंदिर में घुस जाए, और वही कर रहा है।
हम्म। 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 अगर नाली को छोड़ दिया जाए तो मंदिर को नुकसान पहुंच रहा है क्या?
नहीं, नाली छोड़ देने से मंदिर को नुकसान नहीं होगा,
नहीं होगा। और अगर नाली को भी नाली को नहीं छोड़ते हैं तो मंदिर को भी नुकसान है।
मंदिर को नुकसान होगा और नाली भी भर के और आसपास के लोगों को भी परेशानी है।
तो रोड की चौड़ाई आपको पता है कितनी है?
रोड की चौड़ाई, जो रोड है चौड़ा जितना बना हुआ बस उतना ही बनना है, उससे ज्यादा नहीं बनना है।
अमूमन लोगों का कहना है कि पुल पहले के अपेक्षा ज़्यादा चौड़ी बनी हुई है, तो उस हिसाब से रोड की भी चौड़ीकरण जरूरी है। तो इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, रोड रोड की चौड़ीकरण जरूरी है तो उसके लिए नाली भर के रोड चौड़ा नहीं किया जाएगा। अभी जहां भी रोड बन रहा है पहले नाली बनाया जा रहा है। अभी आप देख रहे होंगे टावर चौक से पचम्बा, तो उसमें पहले नाली बनाया है तब फिर रोड बना रहा है।
हम्म।
तो पहले नाली बनाते हैं फिर रोड बनाते हैं, नाली भर के रोड नहीं बनाना है।
मतलब आपकी मांग है कि पहले नाली बने फिर सड़क को निर्माण किया जाए।
सबसे पहले तो कि जो पुल बना है, पुल का जो एलिवेशन है, उस एलिवेशन के हिसाब से रोड बनना चाहिए।
हम्म। हम्म।
पुल पुल जैसे जितना सीधा में पुल बना हुआ है, उस सीधाई से रोड को नहीं बना करके दाहिना बायां किया जा रहा है, पहला बात।
अच्छा। हम्म।
दूसरा बात है कि मिट्टी लगभग तीन से चार फीट इसमें भराई हुआ है, मोरम मिट्टी, लेकिन चार फीट भरने के बाद एक बार भी संवेदक के द्वारा रोलर नहीं चला गया है, जबकि ऐसा प्रावधान है कि मिट्टी डालने के बाद उसमें पानी डाल करके भिंगा करके और रोलर से उसको कॉम्पैक्ट करना चाहिए।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म।
कॉम्पैक्ट का काम हुआ नहीं है। तीसरी बात आ गई, उसके बाद अभी जी एस बी डाल रहा है, तो जी एस बी डाल रहा है, जी एस बी जितना डाल रहा है, अब जी एस बी डालने के बाद रोलर को चलाएगा ये लोग या नहीं चलाएगा पता नहीं, लेकिन अगर जी एस बी डालने के बाद रोलर चलाएगा तो मिट्टी का कॉम्पैक्शन हो नहीं पाएगा, तो रोड आज नहीं तो कल टूटना है, संवेदक है काम करके चले जाएंगे।
हम्म।
तीसरी बात है कि जो नाली पहले से बना हुआ था, इन्होंने क्या किया, नाली को बिना साफ किए उसमें स्लैब को डाल दिया।
हम्म।
स्लैब डालने के बाद उसके ऊपर मिट्टी भर दिया, और जहाँ पर नाली का निकास है बिल्कुल नदी के पास में, वहाँ पर भी पुल से उसका दीवार, जो पुल का जो दीवार है उसको दे करके बंद कर दिया है।
हम्म। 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 अच्छा।
मात्र छोटा सा वहाँ से रिश्ता है, छोटा सा छेदा है, जो रिश्ता है जो अभी किसी को दिख नहीं रहा है, लेकिन आने वाला समय में बरसात में जब नाली में काफ़ी ज़्यादा पानी आएगा तो जाहिर सी बात है कि रोड के ऊपर इसका पानी जो होगा जरूर होगा।
हम्म। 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 हम्म।
उसी का विरोध विरोध कहिए या जो कहिए संवेदक के साथ किया गया कि इसको आप इस तरह से आपको काम करना चाहिए था, काम नहीं करना।
जी, जब जिस वक्त मिट्टी डाला गया था, रोलर नहीं चलाया जा रहा था, तो उस वक्त आप लोग विरोध क्यों नहीं किए थे?
तुरंत उसको बोले हैं, बार बार बोले हैं, बोलता है कि चलाएंगे चलाएंगे, क्योंकि election का समय है, छुट्टी का समय है, तो हम भी इधर उधर रहते हैं, प्रत्येक दिन तो यहाँ रहते नहीं, आते हैं रात में काम कर लेता है, दूसरे दिन आए तो देखे कि इसके ऊपर जे सी बी डाल दिया है।
अच्छा।
जे ई को ए ई को फ़ोन करते हैं, कोई रिस्पॉन्स नहीं है, संवेदक से बात करेंगे, फलाना करेंगे, कोई रिस्पॉन्स नहीं है,
मतलब आपका जो कहना था, जो आपका मांग था, वो उसके अनुसार ये लोग काम भी नहीं कर रहे हैं और आप जो चीज़ बोल रहे हैं करने के लिए ये लोग कर, पूरा नहीं कर रहे हैं।
नहीं वो पूरा नहीं करते। और बदले में करते क्या है कि पुल के उस पार पुल के उस पार जो है सो संवेदक का कुछ रिश्तेदारी या पता नहीं क्या है, वहाँ से उन लोग को दिग्भ्रमित कर करके कि काम को रोक दिया जा रहा है, क्योंकि उधर के लोग तो भोले लोग हैं, उतना पता भी नहीं है कि कैसे काम होना है नहीं होना है।
हम्म। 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 हम्म।
हम लोग तो रोज़ देखते हैं किस तरह से काम होता, होता है, किस तरह से काम किया जाता है, लेकिन उन लोगों को पता नहीं है। तो वो लोग सोचते हैं कि काम को बंद कर दिया जा रहा है, वो लोग आकर के हंगामा करते हैं, क्योंकि संख्या उन लोग की ज़्यादा है,
हम्म हम्म।
भेड़िया की तरह आ जाते हैं, हंगामा करते हैं।
क्या नाम है आपका?
बसंत कुमार,
और आप क्या है इस काम के
साइड साइड इंचार्ज हैं।
साइड इंचार्ज हैं? क्या है यहाँ पे मामला क्या है?
मामला ये है कि पुल का जो अप्रोच मिलाने का काम हो रहा है, पुल का रोड का, वही रोड का मिलाने नहीं दे रहे हैं।
हाँ, कौन?
गड्ढा बीच में डाउन रह जा रहा है, उसको मिलाने के लेकर के एकदम बवाल हो रहा है।
हम्म। अच्छा, तो ये विरोध कौन कर रहे हैं?
विनय शर्मा।
विनय शर्मा। ये कहाँ के रहने वाले हैं?
ये यहीं गिरिडीह का रहने वाले हैं। यहाँ बगल का?
पुल के बगल में ही रहते हैं।
हाँ, पुल का बगल में रहने वाले हैं।
अच्छा, तो आपके इंजीनियर अभी तक आए?
आ रहे हैं,
आ रहे हैं। क्या अभी वो बोलेंगे?
वो बोलेंगे वही कि रोड का अपना हिसाब से मिलाइए, रोड ख़राब नहीं होना चाहिए।
हम्म। तो रोड का नापी वगैरह हो चुका है?
हाँ, रोड इधर एक सौ पच्चीस मीटर बनाना है।
कितना चौड़ा रहेगा ये रोड?
रोड का चौड़ा वही पुल से बारह मीटर लेकर के और मेन पॉइंट में कम कर देना है पाँच मीटर।
अच्छा, ये क्या है मामला?
पुल निर्माण काफ़ी समय से चल रहा है।
हम्म।
आज इसमें कुछ ए, माल पुल का भराई हो रहा है रोड की, के लिए थोड़ा सा ऑब्जेक्शन हो गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
पुल के इस पार हमारे निवास करते विनय शर्मा जी, उनके द्वारा काम को रोका गया था। ठीक है, और वही फिर गांव वाले जमा हुए, प्रशासन आए और फिर काम को पुनः चालू किया गया।
हम्म। हम्म। ये काम क्यों रोक रहे थे विनय जी?
वो रोक रहे हैं कि इधर इधर नहीं, इधर दबा दीजिए, उल्टा
क्यों क्यों ये चीज बताइए ना कि नापी हो, नापी के अनुसार वो रोक रहे थे या बिना नापी के?
इसके बारे में जानकारी नहीं है सर,
बिना नापी के।
आप लोगों को इसके इसका जानकारी नहीं है।
हम इसकी जानकारी सर नहीं है, इसकी जानकारी ने उसको ध्यान में सुचारू रूप से काम से चल रहा, उसका काम बना के ख़त्म किया जाए।
अच्छा, तो आप लोग क्या चाहते हैं, मतलब किधर से बनना चाहिए?
एस्टीमेट के हिसाब से काम हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो एस्टीमेट है रोड का, उस हिसाब से काम हो, हम लोग बस वही चाहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बीच में बार बार आके वो जो बाधा डालते हैं वो नहीं डाले।
अच्छा। हम्म।
अगर डालेंगे तो फिर यहाँ की पब्लिक उग्र होगी, कुछ भी हो सकता है।
गिरिडीह से सी न्यूज़ संवाददाता अमित कुमार की रिपोर्ट। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहिए CNEWS Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।